नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा जो हमारे देश में अमृतकाल चल रहा है उसके लिए केंद्रीय बजट को प्रस्तुत किया गया है। तो आज की इस वीडियो में हम केंद्रीय बजट 2022-23 से जुड़े हुए जो भी तथ्य आपकी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे और उनसे जुड़े हुए प्रश्नों को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi या KV GuruJi dot in के ऊपर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले एक बार फिर मैं आपको बता दूं कि इस समय Unacademy के सारे कोर्स के ऊपर बहुत ही शानदार ऑफर चल रहा है। तो अगर आप Unacademy का कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं और उसके ऊपर आप 20% का Discount अवेल करना चाहते हैं तो यूज करिएगा मेरा कोड KV10। इससे आपको Unacademy के सारे कोर्स पर तुरंत 20% का Discount मिलेगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे कोड से Unacademy के ऊपर कोई भी सब्सक्रिप्शन परचेज करना चाहते हैं तो एक बार आप इस व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और Unacademy के किसी भी कोर्स पर अभी आप 35 से 40% तक का Discount भी अवेल कर सकते हैं। तो बस आपको इस व्हाट्सएप नंबर के ऊपर मुझसे कांटेक्ट करना होगा। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। देखिए, बजट बजट के बारे में तो आप सभी को पता होगा, जैसे हमारे घर का बजट होता है उसी प्रकार से केंद्र सरकार का भी बजट होता है। यानी कि जो हमारा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है या फिर जो आपके आने वाले वित्तीय वर्ष हैं उसमें सरकार का किस प्रकार से खर्चा होगा, सरकार की कमाई कहाँ से होगी, उन्हीं सब के बारे में जो आपका ब्यौरा होता है उसी को हम लोग केंद्रीय बजट के नाम से जानते हैं। दरअसल अगर हम लोग बजट शब्द की बात करें तो ये एक फ्रांसीसी शब्द ब्यूजे से उत्पन्न हुआ है। देखिए, ब्यूजे जो कि एक फ्रांसीसी शब्द है और इसका मतलब होता है चमड़े का एक छोटा सा थैला। तो सबसे पहले इंग्लैंड में बजट शब्द का प्रयोग किया गया था और मुख्य रूप से यहाँ पर उस थैले के लिए इसका प्रयोग किया जाता था जहाँ पर इस प्रकार के जो हमारे सरकारी व्यय होते थे उनको पूरा करने के प्रस्ताव रखे जाते थे। तो सिंपल सा है, इसके बारे में आपको यहाँ से ध्यान रखना है। अब हम लोग बात करेंगे हमारे यहाँ पर जो केंद्रीय बजट का इतिहास है या जो भी उससे जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्य हैं। सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि हमारा जो इतना बड़ा संविधान है उस संविधान में आपको कहीं पर भी बजट शब्द देखने को नहीं मिलेगा। तो ध्यान रखिएगा, जो हमारा संविधान है उसमें आपको एक टर्म मिलेगा जिसका नाम है वार्षिक वित्तीय विवरण, यानी कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, और इसी को कहा जाता है बजट, जो कि हमारे संविधान के अनुच्छेद 112 में मेंशन है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि बजट टर्म का यूज डायरेक्टली हमारे संविधान में कहीं पर भी नहीं किया गया है।
अगर हम बात करते हैं हमारे देश के पहले बजट की, तो ध्यान रखिएगा ये 7 अप्रैल 1860 को उस समय के जो वित्त मंत्री थे हमारे ब्रिटिश इंडिया के जेम्स विल्सन, उनके द्वारा प्रस्तुत किया गया था। तो ये आपको ध्यान रखना है कि हमारे देश में जो पहला बजट है वो 7 अप्रैल 1860 को आया था और इसे जेम्स विल्सन के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। आगे अगर हम बात करें तो आज़ाद भारत में जो पहला बजट है उसको हमारे देश के जो पहले वित्त मंत्री रहे थे अंतरिम सरकार के आर के शनमुखम चेट्टी, तो इनके द्वारा 26 नवंबर 1947 को प्रस्तुत किया गया था। तो जरूर ध्यान रखिएगा, आज़ाद भारत का जो पहला बजट है ये हमारे वित्त मंत्री आर के शनमुखम चेट्टी जी के द्वारा 26 नवंबर 1947 को प्रस्तुत किया गया था। उसी प्रकार से अगर आपसे कभी ये पूछा जाए कि जब हमारा देश एक गणतंत्र बन गया था, यानी कि 26 जनवरी 1950 के बाद, तो पहला बजट किसने प्रस्तुत किया था? तो ये प्रस्तुत हुआ था 28 फरवरी 1950 को, और ये हमारे देश के उस समय के जो वित्त मंत्री थे जिनका नाम सी डी देशमुख साहब हैं, इन्होंने प्रस्तुत किया था। तो आज़ाद भारत का पहला बजट आर के शनमुखम चेट्टी जी के द्वारा और गणतंत्र भारत का जो पहला बजट है ये सी डी देशमुख जी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। आगे अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि 1958 और 59 के लिए जो बजट था उसको प्रस्तुत किया था हमारे पीएम ने। दरअसल उस समय हमारे पीएम के पास में यहाँ पर वित्त मंत्री का भी अतिरिक्त प्रभार था, तो जाहिर सी बात है वित्त मंत्री ही बजट को प्रस्तुत करता है। तो उस समय जवाहरलाल नेहरू साहब ने उन्नीस सौ अट्ठावन और उनसठ का जो वित्तीय वर्ष था उसके लिए केंद्रीय बजट को प्रस्तुत किया था। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, कई बार ये भी पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा बार बजट को प्रस्तुत किसने किया है, तो हमारे जो मोरारजी देसाई रहे हैं उन्होंने सबसे ज़्यादा 10 बार केंद्रीय बजट को प्रस्तुत किया है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है कि मोरारजी देसाई के नाम पर सबसे ज़्यादा 10 बार केंद्रीय बजट को प्रस्तुत करने का रिकॉर्ड है। आगे अगर हम लोग बात करें तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब हमारे देश में बजट आता था तो रेल का बजट अलग होता था, यानी कि रेल बजट आपका अलग से रेल मंत्री प्रस्तुत करते थे और जो हमारा यूनियन बजट होता था उसको प्रस्तुत करती थी हमारे देश के जो भी वित्त मंत्री हुआ करते थे। लेकिन 2016 से मोदी सरकार ने एक प्रावधान ये कर दिया कि जो रेल बजट होगा वो इसी केंद्रीय बजट के साथ में आएगा, यानी कि ऐसा नहीं होगा कि दोनों अलग-अलग समय पर आएंगे, दोनों को एक ही में मर्ज कर दिया गया है। और अब ये जो हमारा रेल बजट है ये भी इसी केंद्रीय बजट का ही हिस्सा है। वित्तीय वर्ष 2017-18 की बात करें तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि पहले जो हमारा बजट होता था ये फरवरी के आखिरी दिन को प्रस्तुत किया जाता था, लेकिन 2017-18 से ये व्यवस्था कर दी गई कि अब जो बजट होगा वो 1 फरवरी को प्रस्तुत किया जाएगा। कब? 1 फरवरी। तो ये व्यवस्था आपकी 2017-18 से लागू हो चुकी है।
फिर आपको ध्यान रखना है कि इस बार का जो वित्तीय, इस बार का जो हमारा बजट है, यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए, ये हमारे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा 1 फरवरी 2022 को प्रस्तुत किया गया है। स्पीच कितना लंबा रहा है ये सब आपको ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपसे नहीं पूछे जाते हैं। दूसरी बार ऐसा मौका था कोविड के कारण कि जो हमारा बजट है वो पूरी तरीके से डिजिटल रहा, यानी कि एक टैब था जिसको लेकर के हमारे वित्त मंत्री जी आए थे और उसी से उन्होंने अपनी बजट स्पीच दी थी। निर्मला सीतारमन जी के बारे में आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये हमारे भारत की पहली महिला पूर्णकालिक वित्त मंत्री हैं। कौन? निर्मला सीतारमन जी। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये पहली पूर्णकालिक वित्त मंत्री हैं। हालांकि इंदिरा गांधी जी भी फाइनेंस मिनिस्टर रही हैं, लेकिन उस समय वो देश की पीएम भी थी। तो आपको ध्यान रखना है कि पहली जो पूर्णकालिक वित्त मंत्री हैं उनका भी नाम है निर्मला सीतारमन। तो ये बजट के बारे में कुछ बेसिक चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है। अब आइए जो हमारा इस साल का बजट रहा है उससे जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। पहला प्रश्न है कि फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए केंद्रीय बजट किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो ध्यान रखिएगा निर्मला सीतारमन जी ने प्रस्तुत किया है। एक वित्त मंत्री के तौर पर चौथी बार इन्होंने बजट प्रस्तुत किया है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस वर्ष रेल बजट को केंद्रीय बजट से अलग कर दिया गया था? तो ये मैंने आपको बता ही दिया, 2016 में ये अलग हुआ था, यानी कि ऑप्शन सी होगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि आजाद भारत में जो पहला केंद्रीय बजट है ये किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो आजाद भारत की बात करें, ये प्रस्तुत हुआ था अट्ठाईस, अट्ठाईस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को और इसे प्रस्तुत किया था आर के शनमुखम शेट्टी साहब ने। ऑप्शन सी होगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सबसे अधिक 10 बार किस केंद्रीय मंत्री के नाम बजट प्रस्तुत करने का रिकॉर्ड है? तो ये रिकॉर्ड मोरारजी देसाई के पास में है, जिन्होंने 10 बार प्रस्तुत किया है। वहीं पर अगर हम पी चिदम्बरम साहब की बात करें तो इनके पास में भी 9 बार प्रस्तुत करने का रिकॉर्ड है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एक प्रधानमंत्री के तौर पर सबसे पहले बजट किसने प्रस्तुत किया था? तो अभी हम लोगों ने पढ़ा कि उन्नीस सौ अट्ठावन उनसठ में ये बजट प्रस्तुत किया था जवाहरलाल नेहरू साहब ने, तो यहाँ पर डी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो हमारा केंद्रीय बजट है 2022-23 का, इसके अनुसार जो हमारा अगला फाइनेंशियल ईयर होगा इसमें हमारे जीडीपी की जो वृद्धि दर है ये कितने प्रतिशत अनुमानित की गई है? तो ये आपको ध्यान रखना है, ये 8 से लेकर के 8.5% अनुमानित है। कितना? 8 से 8.5%। तो आप कह सकते हैं ऑप्शन बी और डी हमारे दोनों हो जाएंगे यहाँ पर करेक्ट। तो इस बार जो हमारा ये इकोनॉमिक सर्वे है इसमें भी ये बताया गया कि जो अगला फाइनेंशियल ईयर होगा इसमें हमारी जो ग्रोथ रेट है वो 8 से 8.5% रहेगी।
आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो हमारा ये वित्तीय वर्ष चल रहा है, यानी कि 21 और 22 वाला, इसमें हमारी ग्रोथ रहेगी 9.2 परसेंट। तो दोनों आपको ध्यान रखने हैं। पिछले अगले वाला जो एस्टिमेट है वो 8 से 8.85 है और जो करंट हमारा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है इसके लिए है 9.2 परसेंट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में कितने किलोमीटर के राष्ट्रीय राजमार्ग के निर्माण का लक्ष्य रखा गया है? तो ये टारगेट है 25,000 किलोमीटर का। जरूर ध्यान रखिएगा, 25,000 किलोमीटर का टारगेट है, तो ऑप्शन बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में पीएम गति शक्ति योजना में कितने कारकों को शामिल किया गया है? तो ये काफी महत्वपूर्ण है। हालांकि ये योजना आपके पिछले साल की ही है, तो इसमें टोटल हमारे सेवन पिलर हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अब देख सकते हैं क्या-क्या चीजें हैं, जैसे हमारा सड़क मार्ग हो गया, रेल मार्ग हो गया, हवाई मार्ग है, विमानपत्तन हो गया, माल परिवहन है, जल मार्ग है और हमारी लॉजिस्टिक और संरचना है। यानी कि पूरे देश में जो हमारे इस प्रकार के ट्रांसपोर्टेशन के मीडियम है इनको और ज़्यादा बेहतर किया जाएगा पीएम गति शक्ति योजना के तहत। तो ऑप्शन ए होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में अगले तीन वर्षों में कितने उत्कृष्ट वंदे भारत ट्रेन चलाए जाने का लक्ष्य है? आपको पता होगा ट्रेन 18 या वंदे भारत हमारे देश की सबसे उत्कृष्ट ट्रेन है और सरकार ने ये कहा है कि अगले तीन वर्षों में हम लोग इस प्रकार की 400 ट्रेन चलाएंगे। ऑप्शन डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार तीन वर्षों में मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक के लिए कितने पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल बनाए जाएंगे? तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर ये जो टर्मिनल होंगे इनकी संख्या होगी 100। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब ये आप लोग समझ पा रहे होंगे संभवतः। देखिए कार्गो टर्मिनल मुख्य रूप से हमारे वह स्थान होते हैं जहां पर हमारे बाहर से जो चीज़ें मंगाई जाती हैं या फिर हम बाहर की जो भी चीज़ें भेजते हैं, ये एक प्रकार के स्थान होते हैं जहां पर इनको स्टोर किया जाता है। यानी कि बाहर से अगर सामान आएगा तो वो हमारा यहीं खाली होगा, या फिर अगर हमको बाहर कोई सामान भेजना है तो वो इसी स्थान पर आएगा और यहीं से लोड करके भेजा जाएगा। तो इसी को कार्गो टर्मिनल कहा जाता है और इस प्रकार के 100 टर्मिनल बनाए जाने का लक्ष्य है। तो सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में एक कक्षा एक टीवी चैनल कार्यक्रम के लिए किस योजना की घोषणा की गई है? हालांकि ये योजना पहले से ही चल रही है। पहले यहाँ पर 12 टीवी चैनल थे, अब कहा गया है कि 200 टीवी चैनल होंगे और योजना का नाम है पीएम ई विद्या। क्या नाम है? पीएम ई विद्या नाम है। तो बी हो जाएगा फिलहाल के लिए यहाँ पर करेक्ट। तो देख सकते हैं ये one class one TV channel programme है जिसको 200 टीवी चैनल तक एक्सपांड किया जाएगा। फिलहाल अभी ये 12 चैनल तक चल रहा है, तो ऑप्शन बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में सूक्ष्म व लघु उद्यम गारंटी ट्रस्ट के तहत एमएसएमई को कितने रुपए का अतिरिक्त क्रेडिट दिया जाएगा? तो अगर हम लोग एमएसएमई क्षेत्र की बात करते हैं तो इनको टोटल दो लाख करोड़ रुपए का क्रेडिट दिया जाएगा। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, केंद्र सरकार ने ये कहा है कि हम लोग वैसे तो एमएसएमई सेक्टर को यहाँ पर क्रेडिट गारंटी फंड दे ही रहे हैं, लेकिन जो फंड हमने दिया हुआ है उसमें एडिशनल टू लाख करोड़ का फंड हम लोग और देंगे। तो ध्यान रखिएगा, टू लाख करोड़ और दिया जाएगा तो बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 के तहत कितने रुपए के साथ raising and accelerating MSME performance programme को शुरू किया जाएगा? तो ये आपका शुरू होगा 6000 करोड़ रुपए के साथ में। ऑप्शन ए हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। तो ये भी मुख्य रूप से हमारे देश में जो एमएसएमई सेक्टर है उसको और ज़्यादा बूस्ट करने के लिए शुरू किया जाएगा, ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 के तहत कितने आंगनवाड़ियों को सक्षम आंगनवाड़ी में अपग्रेड किया जाएगा? तो इनकी संख्या हो जाएगी दो लाख। कितनी? सॉरी, एक लाख होगी इनकी संख्या। तो ऑप्शन एक नहीं है जी, दो लाख है। हाँ जी, ये सी होगा, दो लाख हो तो यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, बजट स्पीच में हमारे वित्त मंत्री ने यह भी कहा है कि हमारे यहाँ पर जो दो लाख आंगनवाड़ी हैं इनको और बेहतर किया जाएगा, यानी कि सक्षम आंगनवाड़ी में इनको अपग्रेड किया जाएगा। तो यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में कितने रुपए के पीएम डिवाइन योजना की घोषणा की गई? तो नाम से ही आपको ये दैवीय योजना लग रही होगी। तो पीएम डिवाइन योजना की जो राशि है वो 1500 करोड़ रुपए है। कितनी है? 1500 करोड़ रुपए है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो देख सकते हैं जो हमारे उत्तरी पूर्वी भारत के राज्य हैं वहाँ पर जो अवसंरचना है या फिर जो हमारे सामाजिक विकास की परियोजनाएँ हैं उसके लिए इसकी घोषणा की गई है। योजना की जो राशि है ये 1500 करोड़ रुपए है और ये भी कहा गया है कि जो भी हमारे उत्तर पूर्वी भारत के राज्यों में रहने वाले युवा हैं या फिर महिलाएँ हैं उनको आजीविका के साधन उपलब्ध कराए जाएँगे इस योजना के अंतर्गत। तो अमृतकाल में पीएम डिवाइन योजना भी शुरू हुई है, बी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है, वित्तीय वर्ष 2022-23 में अड़तालीस हजार करोड़ रुपए में पीएम आवास योजना के तहत कितने लाख आवास के निर्माण का लक्ष्य है? तो ध्यान रखिएगा, वैसे 2015 में जब सरकार ने अपना बजट प्रस्तुत किया था तो उन्होंने 2022 के लिए अपने 10 टारगेट भी घोषित किए थे और इस बार बजट में उन्होंने इसके ऊपर बिल्कुल भी चर्चा नहीं की है।
और आपको पता होगा उसी समय ये टारगेट था कि जो हमारे देश में हर व्यक्ति को आवास है वो 2022 तक हम लोग कर लेंगे अचीव। हालांकि इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी है सरकार ने। एक नई घोषणा कर दी गई है इस अमृत काल के बजट में कि 80 लाख हम लोग नए घर और बनाएंगे। चलिए अच्छी बात है ये, तो ऑप्शन डी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। तो फिलहाल के लिए अड़तीस, अ, अड़तालीस हजार करोड़ रुपए अलॉट किए गए हैं और कहा जा रहा है कि इस योजना के अंतर्गत 2022-23 में 80 लाख नए घर बनाए जाएंगे। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में बजट अनुमान कितना है, यानी कि हमारा बजट एस्टिमेट कितना है। तो ध्यान रखिएगा ये है 39.44 लाख करोड़। कितना है? 39.44 लाख करोड़, ये हमारा बजट अनुमान है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट, यानी कि जो हमारी सरकार है वो अगले फाइनेंशियल ईयर में उनतालीस लाख चौवालीस हजार नौ सौ नौ करोड़ रुपए यहाँ पर खर्च करेगी, जो कि 2021-22 के रिवाइज एस्टिमेट से 4.6% ज़्यादा है। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा, एग्जैक्ट डेटा तो वैसे नहीं पूछा जाता है, तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में जो हमारा करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, इसमें जो राजकोषीय घाटा है वह कितने प्रतिशत अनुमानित किया गया है। तो ध्यान रखिएगा ये अनुमानित है 6.9%। दरअसल ये पहले 6.8% था पिछले वाले बजट में, लेकिन अब इसको रिवाइज किया गया है इस वाले बजट में और ये आपका हो गया है 6.9%। तो जरूर ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में फाइनेंशियल ईयर 2023 में राजकोषीय घाटा जीडीपी के कितने प्रतिशत अनुमानित है, यानी कि हम लोग अगले फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहे हैं। अगले में ये अनुमानित है 6.4%। कितना? 6.4%। तो यहाँ पर डी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। तो आपको ध्यान क्या रखना है, देखिए जो करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है यानी कि फाइनेंशियल ईयर 22, इसके लिए इन्होंने कहा है कि ये 6.8 होगा, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि अगले के लिए कितना होगा तो वो 6.4 है, और जो हमारा फाइनेंशियल ईयर पिछले साल कंप्लीट हुआ था उसके लिए है 9.2%। तो इसमें आप लोग कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 के तहत फाइनेंशियल ईयर 2023 के लिए राजस्व घाटा कितने प्रतिशत अनुमानित है। तो अगर हम लोग रेवेन्यू डेफिसिट की बात करें तो ये हमारा है 3.8%। कितना? मैं बात कर रहा हूं अगले फाइनेंशियल ईयर की, जो कि अभी शुरू नहीं हुआ है, तो उसके लिए ये 3.8% अनुमानित है, तो डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब ध्यान आपको क्या रखना है, देखिए जो फाइनेंशियल ईयर हमारा बीत चुका है यानी कि 2020-21 का, उसमें ये 7.3% था। पिछले साल जब बजट आया था तो हमने इस फाइनेंशियल ईयर के लिए इसको अनुमानित किया था 5.1%, जो कि रिवाइज किया गया है इस बजट में, ये 4.7% हो चुका है। और जो हमारा अगला फाइनेंशियल ईयर शुरू होगा वो हमारा होगा 3.8%। तो ये आपको ध्यान रखना है।
अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में किस वर्ष तक हर गांव को ऑप्टिकल फाइबर केबल से जोड़ने का लक्ष्य है? तो ये टारगेट 2025 का है, जरूर इसके बारे में ध्यान रखिएगा। ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में जो सहकारी समितियां हैं उनके लिए वैकल्पिक कर भुगतान को 18.5% से घटाकर कितने परसेंट कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया है 15%। तो थोड़ा सा हमारे जो सहकारी समितियां हैं उनको यहाँ पर छूट दी गई है, तो ध्यान रखिएगा ये 15% कर दिया गया है। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अच्छा, इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि ऐसी सहकारी समितियां जिनकी कमाई 1 करोड़ से 10 करोड़ के बीच में है, उनके अधिभार को भी यहाँ पर 12% से घटा करके 7% किया गया है। तो आप कह सकते हैं कि सरकारी सह-, सहकारी समितियों की थोड़ी सी छूट यहाँ पर सरकार के द्वारा दी गई है। डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में गैर मिश्रित ईंधन पर 1 अक्टूबर 2022 से प्रति लीटर कितने रुपए का विभेदक उत्पाद शुल्क देना होगा? अब ध्यान रखिएगा यहाँ पर एक्साइज ड्यूटी देनी होगी। अगर कोई भी ऐसा पेट्रोलियम है जिसमें कोई भी हमारा अन्य चीज़ नहीं मिली हुई है, जैसे आपको पता होगा कि जो हमारा पेट्रोल है उसमें हम लोग एथेनॉल मिलाते हैं, तो अगर मान लीजिए प्योर पेट्रोल होता है और अगर आपको वो मार्केट में मिलती है तो आपको पर लीटर 2 रुपये एक्स्ट्रा यहाँ पर देने पड़ेंगे उस पार्टिकुलर पेट्रोल के लिए। तो ध्यान रखिएगा गैर मिश्रित ईंधन पर 1 अक्टूबर 2022 से प्रति लीटर 2 रुपये का टैक्स भी देना होगा सरकार को, तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में नेशनल पेंशन सिस्टम के तहत राज्य सरकार के कर्मचारियों की कटौती में कितने प्रतिशत सरकार के योगदान का प्रस्ताव है? देखिए होता क्या है कि जो पुरानी पेंशन समाप्त हुई थी उसके बाद में 2004 से ही आपके एनपीएस की शुरुआत की गई थी। तो केंद्र सरकार के जो कर्मचारी होते हैं उनका होता क्या है, जैसे मान लीजिए उनकी सत्तर हज़ार सैलरी है तो इनका टेन परसेंट हर महीने कटता रहेगा, यानी कि सात हज़ार हर महीने कटता रहेगा, और इस सत्तर हज़ार का जो चौदह परसेंट है वो आपकी सरकार देती है इन कर्मचारियों को, और सात हज़ार प्लस इसका जो चौदह परसेंट है वो हर महीने इन कर्मचारियों के खाते में ऐड होता है। समझ गए ना। लेकिन ऐसी व्यवस्था राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए नहीं थी, उनके लिए सिर्फ टेन परसेंट की व्यवस्था थी। तो सरकार ने ये कहा है कि अब जो राज्य सरकार के कर्मचारी होंगे उनके वेतन में भी इसी प्रकार का योगदान दिया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में कितने डाकघरों को कोर बैंकिंग सिस्टम से जोड़ने का लक्ष्य है? तो हमारे देश में जो 1.5 लाख डाकघर हैं इन सभी को अब आपके कोर बैंकिंग सिस्टम से जोड़ा जाएगा, यानी कि जो बैंकों वाली सुविधाएं हैं वो आपको पोस्ट ऑफिस के ऊपर भी मिलने लगेंगी। तो डी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है, केंद्रीय बजट 2022-23 के तहत कितने उत्कृष्टता केंद्र के साथ national tele mental health programme को लॉन्च किया जाएगा? तो टोटल 23 उत्कृष्टता केंद्र बनेंगे। कितने? टोटल इनकी संख्या 23 होगी। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में किस नदी लिंक प्रोजेक्ट के लिए चौवालीस हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया? तो अगर हम लोग इस लिंक प्रोजेक्ट की बात करते हैं तो यहाँ पर बात हुई है केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट की, जो कि मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश इन दोनों राज्यों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। देख सकते हैं कि जो हमारा करंट फाइनेंशियल ईयर है इसमें 1400 करोड़ रुपए इसको आवंटित किए गए हैं। 9 लाख हेक्टेयर भूमि की सिंचाई इससे होगी, बासठ लाख लोगों को पीने की पानी की व्यवस्था की जाएगी। इससे हाइड्रो पावर जो जनरेट होगा वह 103 मेगावाट का होगा और जो यहाँ से सोलर पावर जनरेट होगा वो होगा 27 मेगावाट। तो ध्यान रखिएगा ये है केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में किस नदी के 5 किलोमीटर के क्षेत्र के लिए रसायन मुक्त जैविक खेती की घोषणा की गई? तो ये घोषणा की गई है गंगा नदी के 5 किलोमीटर के रेंज में। ऑप्शन डी होगा करेक्ट। यानी कि सिंपल सा मतलब ये है, जैसे मान लीजिए ये हमारी गंगा नदी यहाँ से बहती है तो इधर 5 किलोमीटर और इधर 5 किलोमीटर, ये जो आपका एरिया होगा यहाँ पर किसी भी प्रकार के कीटनाशक या केमिकल या रसायन वगैरह का प्रयोग नहीं किया जाएगा। यहाँ की जो खेती होगी वो पूरी तरीके से केमिकल फ्री होगी और ऑर्गेनिक फार्मिंग यहाँ पर की जाएगी। तो ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण कि केंद्रीय बजट 2022-23 में किस वर्चुअल डिजिटल संपत्ति के ट्रांसफर पर नहीं, वर्चुअल डिजिटल संपत्ति के ट्रांसफर पर कितने रुपए के कितने परसेंट के टैक्स की घोषणा की गई है? तो ये घोषणा हुई है थर्टी परसेंट की। तो बात हो रही है ये एक प्रकार का क्रिप्टो के ऊपर लगने वाला टैक्स है, यानी कि अगर आपकी कोई भी डिजिटल संपत्ति होती है उसका आप लोग लेन देन करते हैं तो वहां पर जो आपको लाभ वगैरह होगा उसके ऊपर तीस परसेंट आपको देना होगा टैक्स सरकार को। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 में किस मंत्रालय के बजट में सबसे ज्यादा वृद्धि हुई है? तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन है जिसके मंत्री अश्विनी वैष्णव साहब हैं, उसके बजट में सबसे ज्यादा वृद्धि हुई है, तो बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि किस मंत्रालय को सबसे ज्यादा पैसा मिलता है तो वो हमारा डिफेंस मंत्रालय है। और अगर हम लोग बात करते हैं कि किसके पैसे में सबसे ज्यादा इंक्रीज हुआ है तो ये मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन है जिसके पैसे में 93% का इंक्रीज यहाँ पर हुआ है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार सरकार की कमाई का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो ध्यान रखिएगा, सरकार ने जो उधार वगैरह दिए हुए हैं या जो सरकार की अदर लाइबिलिटीज हैं उसी से सरकार को सबसे ज़्यादा आय होती है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। ये देख सकते हैं कि सरकार को एक रुपया मतलब सौ रुपये कहाँ से मिलते हैं। जैसे अगर सरकार को सौ रुपये मिल रहे हैं तो पैंतीस रुपये उसमें से बारोइंग और लाइबिलिटी के हैं। उसी प्रकार से पंद्रह परसेंट आपका कारपोरेट का टैक्स होता है, पंद्रह परसेंट इनकम टैक्स होता है, इसी में आपका सोलह परसेंट जी एस टी होता है, नॉन टैक्स रेवेन्यू पाँच परसेंट है और ये बाकी आपके होते हैं सरकार की कमाई के जरिए। तो ध्यान रखिएगा, सबसे ज़्यादा कमाई बारोइंग और अदर लाइबिलिटीज से होती है। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार सरकार किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा खर्चा करती है? तो सरकार के खर्चों की बात करें तो ये जाता है ब्याज के भुगतान में, यानी कि जो हमारे सरकार ने कर लिया हुआ है उसका जो इंटरेस्ट पेमेंट है उसमें सरकार सबसे ज़्यादा खर्चा करती है। तो ऑप्शन बी होगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं कर में जो सरकार का खर्चा होता है वो यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट है। इसके अलावा जो राज्यों की हिस्सेदारी होती है टैक्स और ड्यूटीज में वो सत्रह परसेंट है। फाइनेंस कमीशन के अनुसार जो राज्यों की हिस्सेदारी होती है वो टेन परसेंट है। जो हमारे देश में सेंट्रल सेक्टर स्कीम है उसमें पंद्रह परसेंट है। तो ये होते हैं सरकार के खर्चे। तो बस थोड़ा आपको याद रखना है कि सरकार मेनली कहाँ से अपना पैसा प्राप्त करती है देश में और कहाँ पर सरकार ये पैसा खर्च करती है। तो इस प्रकार से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न आपकी परीक्षाओं के लिए जरूरी थे उनको हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो नीचे आप लोग लाइक का बटन दबा करके इसे लाइक जरूर करिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करिए। Unacademy के ऊपर मेरी डेली लाइव क्लास भी होती है, तो अगर आप लोग करंट अफेयर समझना चाहते हैं, इसके अलावा स्टेटिक जीके का डेली टेस्ट वगैरह देना चाहते हैं तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मेरी Unacademy प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप मुझे Unacademy के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।